हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 28 अक्टूबर से लेकर 3 नवंबर तक की आपकी Tarot Readings हैं, tarotpredictions हैं और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सेवन ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक जो भी काम आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में कर रहे हैं या फिर कोई गोल मकसद है, आप उस पर फोकस नहीं कर पा रहे हैं, कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं, बहुत एक डिस्ट्रैक्टेड सा आपका माइंड रहता हुआ दिख रहा है, बहुत डिविएटेड सी एनर्जीज रह रही हैं। तो अगर ऐसा आप भी पाएँ ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। दूसरी चीज़ ये कार्ड कहता है कि अगर कोई डिसीजन चॉइस इस वीक आपको लेनी है तो अगेन आप डिसीजन चॉइस नहीं ले पा रहे हैं क्योंकि बहुत सारी चीज़ें या तो आपके माइंड में चल रही हैं या फिर बहुत सारी चीज़ों में आपने खुद को इन्वॉल्व करा हुआ है। तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा कि सिंगल ट्रैक होके सबसे पहली चीज़ आप अपने गोल मकसद पे फोकस करें और जो भी डिसीजन चॉइस लेनी है उसके लिए कॉन्क्रीट एक्शन और इनिशिएटिव्स लें, क्योंकि बहुत सारे चांसेस ये भी हैं कि इस वीक आप सोच तो बहुत ज़्यादा रहे हैं लेकिन जो भी चाहते हैं उसके लिए एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, नहीं ले पा रहे हैं। और जब तक आप एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेंगे या नहीं ले पाएंगे तब तक आप अपने गोल मकसद को भी अचीव नहीं कर पाएंगे। तो फिर से देखिए, विजन बना रहे हैं, ख्वाब देख रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन साथ ही साथ एक्शन इनिशिएटिव्स लें और जो भी डिस्ट्रैक्शंस हैं उनको साइड पे रख के फिर से जो भी काम कर रहे हैं या कोई गोल मकसद है उस पर फोकस करने की कोशिश ज़रूर करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सिक्स ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि एक you know movement, एक शिफ्ट आपके पर्सनल फ्रंट में आ रहा है। अब अगेन ये मूवमेंट, ये शिफ्ट सबके लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए हो सकता है सिंपली आप या तो इस वीक ट्रैवल कर रहे हैं या ट्रैवल से रिलेटेड प्लानिंग, ट्रैवल से रिलेटेड सोच चल रही है। कुछ के लिए भी हो सकता है पीछे किसी चीज़ में अटके हुए थे तो कहीं इस वीक आप उसी चीज़ में से आगे बढ़ रहे हैं। एंड बहुत सारी पॉसिबिलिटी है कि जो पीछे चीज़ें आपको बॉदर कर रही थी कहीं उससे आप आगे को जाते हुए दिख रहे हैं। एंड ऑल इन ऑल देखिए दोनों ही कार्ड्स कहीं नेगेटिव नहीं है। When I से नेगेटिव नहीं है, कुछ भी ख़राब होने की बात नहीं करते हैं। सिंपली you know ये कार्ड एक फेज़ को बता रहे हैं और कहीं न्यूट्रल एनर्जीज रिप्रेजेंट करते हैं। और इन कार्ड से अगर आप गाइडेंस लेते हैं तो अपने हफ्ते को और बेहतर कर पाएंगे। प्रोफेशनल वीक की गाइडेंस तो मैंने, प्रोफेशनल फ्रंट की सॉरी गाइडेंस तो मैंने आपको बता ही दी। पर्सनल फ्रंट में आप you know आगे बढ़ते रहें, कहीं पे भी किसी भी जगह पे रुकें ना। नेक्स्ट स्टेप लेने पे, आगे बढ़ने पे, ग्रोथ और प्रोग्रेस पे आप ज़्यादा फोकस करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए सेजिटेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है the hermit और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप बहुत ज़्यादा किसी चीज़ में ना तो इन्वॉल्व होना चाह रहे हैं ना पार्टिसिपेट करना चाह रहे हैं। किसी लेवल पे किसी तरीके से थोड़ा सा विड्रॉ करते हुए दिख रहे हैं, थोड़ा सा बैक सीट लेते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए जनरल रीडिंग है, रीज़न सब Taurus के लिए डिफर करेगा, लेकिन कहीं एक अकेलापन या तो चाह रहे हैं या फिर महसूस कर रहे हैं और इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में रह रहे हैं, चीज़ों को अच्छे से समझना चाह रहे हैं और जो भी हो रहा है कर रहे हैं, कहीं उसी में ही बहुत डीप जाना चाह रहे हैं या फिर जा रहे हैं। कुछ Taurus के लिए लिटरली हो सकता है कि आप रिसर्च कर रहे हैं अपने प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड किसी चीज़ में, या फिर you know again मैं कहूँगी और ज़्यादा जो भी कर रहे हैं उसके बारे में जानना चाहते हैं, या मैं ये भी कह सकती हूँ डीप जा रहे हैं या जाना चाहते हैं। एंड कुछ के लिए हो सकता है कि लिटरली कोई चीज़ आपकी प्रोफेशनल फ्रंट या पर्सनल फ्रंट में खो गई, आप उसको ढूंढ रहे हैं, और कुछ के लिए हो सकता है मिसिंग फीलिंग है और कहीं you know कोई आइडिया ढूंढ रहे हैं, या फिर अगेन किसी भी चीज़ को ढूंढ सकते हैं। जनरल रीडिंग है, फिर से कहूँगी सबके लिए डिफर करेगा। All in all professional front neutral रहता हुआ दिख रहा है, ना बहुत कुछ ग्रेट हो रहा है और ना ही ख़राब हो रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है। ये कार्ड कहीं सेलिब्रेशन की बात करता है, गेट टुगेदर रियूनियन की बात करता है, ज़्यादा सोशलाइज करने की बात करता है। तो प्रोफेशनल पर्सनल फ्रंट की एनर्जीज एकदम से कॉन्ट्ररी हैं। जहां प्रोफेशनल फ्रंट में आप ज़्यादा किसी से भी मिंगल नहीं होना चाह रहे हैं, थोड़ा सा फिर से कहूँगी आप विड्रॉ करना चाह रहे हैं, वहीं पर्सनल फ्रंट में आप आगे से आगे बढ़ के you know जो भी चाह रहे हैं उससे रिलेटेड एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, या फिर मैं सिंपली कहूँगी ज़्यादा सोशलाइज कर रहे हैं। ये अगेन सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कोई पार्टी, कोई फंक्शन आपके पर्सनल फ्रंट में हो रहा है, इक्का दुक्का के लिए कोई बड़ा फंक्शन हो सकता है, या फिर मैं ये भी कह सकती हूँ कुछ के लिए बड़ा फंक्शन है, शादी, मैरिज आपके घर में है या you know extended family में या फ्रेंड सर्कल या किसी में भी है, और उसको आप एंजॉय कर रहे हैं, उसमें आप खुद को बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व कर रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि अगेन आप ज़्यादा सोशलाइज कर रहे हैं, कुछ के लिए सिंपली हो सकता है आपके कोई लव्ड वन है, आप उनके घर डिनर पे जा रहे हैं, लंच पे जा रहे हैं, उनको इनवाइट कर रहे हैं। तो all in all eating, drinking, merry making, fun, मज़ा, मस्ती आपके पर्सनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही है।
एंड Astrology से आप लोगों के लिए कैप्रिकॉन साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है nine of pentacles. Nine of pentacles का कार्ड कहीं मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से एक गेन, एक फ़ायदा होने की बात करता है या फिर इन पे फोकस करने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। और कुछ के लिए हो सकता है कि कोई परचेज़ बहुत टाइम से आप करना चाह रहे थे, यानी कि कोई चीज़ खरीदना चाह रहे थे और नहीं खरीद रहे थे, नहीं खरीद पा रहे थे, बहुत सारे चांसेस हैं इस वीक आप खरीदेंगे। ओवरऑल के लिए जो भी पीछे आपको फ़ायदा हुआ, मुनाफा हुआ या पॉजिटिव आउटकम मिला, इस वीक आप उसको इंजॉय करना चाह रहे हैं और कहीं इंडिपेंडेंटली अपने बलबूते पे या अपने साथ ही इंजॉय करते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपनी वर्क प्लेस को रेनोवेट करना चाह रहे हैं, गार्डन मेंटेन करना चाह रहे हैं, ये लिटरली हो सकता है। ओवरऑल के लिए देखिए, फिर से मैं कहूँगी मनी, पैसे से रिलेटेड मुनाफा, फ़ायदा हो सकता है और कहीं बहुत ही ग्रेसफुली, बहुत ही सोफिस्टिकेटेड तरीके से आप अपना काम प्रेजेंट करते हुए दिख रहे हैं। All in all professional front काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट से आप लोगों के लिए अवेकनिंग का कार्ड है। तो सबसे पहली चीज़ ये कार्ड कहता है कि किसी चीज़ को लेकर एक जागरूकता हो रही है, यानी कि आप रियलाइज़ नहीं कर रहे थे, आपको एहसास नहीं था। इस वीक you know आप एकदम से सोते से जागते हुए दिख रहे हैं। आपको ऐसे लग रहा है अरे आपने कैसे इस चीज़ को इग्नोर कर दिया, ये कैसे हो गया, ये you know आपको इस चीज़ का एहसास ही नहीं हुआ। एंड दूसरी बात ये कार्ड कहता है कि थोड़े से कॉम्प्रोमाइज़, थोड़े से एडजस्टमेंट्स आप कर रहे हैं, लाइफ है, करने पड़ते हैं। थोड़ा सा ख्याल रखें कि ओवर एडजस्टमेंट्स और कॉम्प्रोमाइज़ेज ना करें, क्योंकि इससे फिर आगे चल के प्रॉब्लम होती है। फिर से कहूँगी थोड़ा बहुत तो हम सबको ही एडजस्टमेंट करना पड़ता है, ज़िंदगी का दूसरा नाम ही एडजस्टमेंट है, लेकिन हर चीज़ जब हम बैलेंस में करते हैं तभी लाइफ ईजी रहती है, नहीं तो फिर खाम खा की कॉम्प्लिकेशंस होती हैं। एंड एक और बात ये कार्ड कहता है कि जो भी कर रहे हैं उसके लिए अपना थोड़ा सा नज़रिया बदल के उसको देखने की कोशिश करें, समझने की कोशिश करें या फिर उसको डील करें। All in all personal front neutral है, प्रोफेशनल फ्रंट काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Gemini साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फाइव ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में एक अनफेयर सी एनर्जीज आप महसूस कर सकते हैं। आपको ऐसे लग रहा है कि भाई जो भी हो रहा है कहीं you know ठीक नहीं हो रहा है, ये आप डिज़र्व नहीं करते थे। अब देखिए रीज़न और सिचुएशन सब कैंसेरियंस के लिए डिफ़र करेगी। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि जिस भी जगह पे आप काम करते हैं वहाँ किसी भी तरीके की पॉलिटिक्स चल रही है। कुछ के लिए हो सकता है पीछे किसी चीज़ पे आपने बहुत एफर्ट किया और जितना एक पॉजिटिव आउटकम आप एक्सपेक्ट कर रहे थे आपको नहीं मिल रहा है और आपको ऐसा लग रहा है भाई आप ज़्यादा डिज़र्व करते थे, आपने ज़्यादा मेहनत करी थी, उतना आपको रिजल्ट नहीं मिला। तो देखिए जो भी दो चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने आपको कहा, रीज़न सबके लिए डिफ़र करेंगे। ओवरऑल के लिए एक अनफेयर एनर्जीज आप महसूस कर सकते हैं। कहीं you know आपको ऐसे लग सकता है चीज़ें आपके फेवर में नहीं जा रही हैं, थोड़ा सा आपके अगेंस्ट जाती हुई दिख रही हैं। अब इस चीज़ को सुन के परेशान नहीं होना है क्योंकि आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है। तो इस वीक आप किसी भी ऐसी चीज़ में खुद को इन्वॉल्व ना करें जहाँ पे आपको लगता है कि भाई इश्यूज मसले हो सकते हैं, या फिर आप अगर किसी इंसान को लेकर अगेन किसी सिचुएशन को लेकर पहले से ही डाउटफुल हैं तो इस वीक एटलीस्ट आप उस इंसान से, उस सिचुएशन से दूर रहें और जितना आप सरेंडर मोड में रहेंगे और बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस किसी भी चीज़ से नहीं करेंगे, किसी भी इंसान से नहीं करेंगे, उतना इस वीक को आप इजीली या फिर ठीक-ठाक तरीके से गुजार देंगे, नहीं तो फिर थोड़ा परेशान हो सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टेन ऑफ कप्स का कार्ड है, तो क्या बात है, प्रोफेशनल फ्रंट में ज़रूर छोटे-मोटे इश्यूज मसले हैं, लेकिन पर्सनल फ्रंट तो कैंसेरियंस आपका बहुत अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। आप अपने लव्ड वंस, क्लोज वंस के साथ एंजॉय करते हुए दिख रहे हैं। कहीं फैमिली टाइम you know आप लोगों के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता हुआ दिख रहा है या फिर फैमिली पे ज़्यादा फोकस करते हुए दिख रहे हैं। और अगर फैमिली के साथ नहीं भी आप टाइम स्पेंड कर रहे हैं तो जो भी आपके लव्ड वंस हैं, क्लोज वंस हैं, उनके साथ एक टुगेदरनेस, उनके साथ एक you know बहुत अच्छी सी बॉन्डिंग होती हुई दिख रही है। क्योंकि ये कप्स का कार्ड है तो ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग भी रह सकती है और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कोई सेलिब्रेशन है, गेट टुगेदर है, रीयूनियन है, या अगेन आप ज़्यादा सोशलाइज कर रहे हैं अपने किसी खास लव्ड वन के साथ या ओवरऑल लव्ड वंस के साथ ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हैं। All in all personal front काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए लिब्रा का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे।
तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है किंग ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में या तो किसी अथॉरिटेटिव फिगर के साथ आपकी ज़्यादा इंटरेक्शन, बातचीत हो रही है, या फिर आप ही बहुत अथॉरिटी के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं, कहीं एक लीडरशिप रोल आप लेते हुए दिख रहे हैं, या फिर आपको मिल रहा है। All in all power, position, authority के अराउंड एनर्जीज रिवॉल्व करती हुई दिख रही हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि लिटरली किसी गवर्नमेंट ऑफिसर से या किसी पॉलिटिशियन से आपकी you know बातचीत हो रही है, या फिर उनसे आपका वास्ता पड़ रहा है, उनसे किसी भी तरीके का काम आपको पड़ रहा है। एंड कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत ही एक स्ट्रेटजी बनाते हुए बहुत ही लॉजिकली आप चीज़ों को डील कर रहे हैं। तो देखिए, king of swords is a neutral card, क्योंकि सोर्ड्स हैं तो छोटे-मोटे चैलेंजेस होते हैं, बट किंग ऑफ सोर्ड्स के पास इतनी पावर होती है कि वो उन चैलेंजेस को बहुत आसानी से ओवरकम कर लेते हैं। तो फिर से मैं कहूँगी इस हिसाब से ये वीक ठीक-ठाक रहता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि किसी अथॉरिटेटिव फिगर का काफ़ी एक सपोर्ट आपको मिल रहा है अपने प्रोफेशनल फ्रंट में। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए किंग ऑफ कप्स का कार्ड है, तो एकदम से कॉन्ट्ररी से एनर्जीज हैं, जहां प्रोफेशनल फ्रंट में बहुत लॉजिकली माइंड से चीज़ों को डील कर रहे हैं, वहीं पर्सनल फ्रंट में चीज़ों को लेकर, लोगों को लेकर काफ़ी इमोशनल सेंटिमेंटल होते हुए दिख रहे हैं। रिलेशनशिप्स आपके लिए काफ़ी अहम रह रहे हैं, रिलेशनशिप्स पे आप फोकस कर रहे हैं। अगेन किसी के लिए बहुत एक प्यार मोहब्बत महसूस कर रहे हैं, या फिर किसी की तरफ से बहुत एक प्यार मोहब्बत मिल रहा है आपको। ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग रह सकती है। एंड यस, बहुत ही लविंग, केयरिंग, सपोर्टिव एनर्जीज आपके पर्सनल फ्रंट में रह रही हैं। All in all personal front भी बढ़िया यानी कि ठीक ठाक जाता हुआ दिख रहा है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Taurus का साइन, Taurus साइन का कार्ड है। इसके, इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए वर्गोज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टेन ऑफ सोर्ड्स। और जैसे कि इस कार्ड में आप देख पा रहे हैं, जो फिगर है कार्ड में वो घर से बाहर जा रही हैं, उनका सूटकेस भी पैक है। और इस हिसाब से देखें तो ये कार्ड किसी चीज़ को एंड करने की बात करता है, किसी चीज़ को क्लोज़ करने की बात करता है, किसी चीज़ को छोड़ने की बात करता है। और मोस्ट ऑफ द टाइम्स क्या होता है, पुरानी चीज़ें या फिर जो भी चीज़ होती है जो एंड हो रही होती है, वो भले ही हमें सर्व ना कर रही हो या फिर उसका काम हमारी लाइफ में ख़त्म हो गया हो, एक अटैचमेंट हो जाती है और थोड़ा सा you know हमें ये चीज़ बॉदर करती है, हम थोड़े से उदास हो जाते हैं। जैसे जब कोई प्रोजेक्ट एंड होता है।
तो you know एक अच्छी फीलिंग भी होती है कि भाई अब ये कंप्लीट हो गया, ये सरे चढ़ गया, लेकिन जिन लोगों के साथ हम उस प्रोजेक्ट पे काम कर रहे होते हैं उनको छोड़ने का भी अफसोस होता है। तो देखिए यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ मैंने आपको एक एग्जांपल दिया है ओवरऑल के लिए। इस वीक प्रोफेशनल फ्रंट में किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से कोई चीज़ एंड हो रही है, क्लोज हो रही है और कहीं बहुत कंफर्टेबल आप नहीं फील कर रहे हैं इसी एंडिंग के साथ, इसी क्लोजिंग के साथ, थोड़ा सा एक चैलेंजेस भी इसी से रिलेटेड रह सकते हैं। ऑल इन ऑल कुछ ऐसे ख़राब नहीं होता हुआ दिख रहा है, बट यस बहुत ग्रेट भी नहीं होता हुआ दिख रहा है। और फिर से मैं कहूँगी जो एंडिंग और क्लोजिंग के साथ छोटे-मोटे चैलेंजेस होते हैं, छोटे-मोटे इश्यूज होते हैं, वो इस वीक रह सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। और अगेन देखिए ये कार्ड भी जो भी आप कर रहे हैं, चाह रहे हैं, उसी से ही रिलेटेड कुछ इश्यूज मसलों के रहने की बात करता है, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस है दोनों कार्ड्स में। प्रोफेशनल फ्रंट का कार्ड एंडिंग की बात करता है और हर एंडिंग के साथ एक बिगनिंग जुड़ी हुई होती है, तो उस तरीके की एनर्जीज रहेंगी। और पर्सनल फ्रंट में सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि जो भी चैलेंजेस हैं, अगर आप बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली उनको अपफ्रंट होकर डील करते हैं तो आपको सक्सेस मिलेगी, आपको विक्ट्री मिलेगी। क्योंकि सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड जहां एक तरफ इश्यूज मसलों की बात करता है, वहीं दूसरी तरफ सक्सेस और विक्ट्री की भी बात करता है। लेकिन ये कार्ड कहता है कि भाई सक्सेस तो मिल जाएगी, लेकिन एक्स्ट्रा एफर्ट करना पड़ेगा, एक्स्ट्रा इनिशिएटिव लेना पड़ेगा। तो पर्सनल फ्रंट में इस चीज़ का ख्याल रखें, आपका पर्सनल फ्रंट बहुत अच्छा हो जाएगा। और प्रोफेशनल फ्रंट में भी कोई मेजर इशू नहीं है, छोटे मोटे इश्यूज हैं। अगर आप पॉजिटिव माइंड ऑफ फ्रेम में रहते हैं तो प्रोफेशनल फ्रंट में भी कोई चीज़ भी आपको बॉदर नहीं कर पाएगी। एंड Astrology से आप लोगों के लिए पाइसेस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन, सी ब्लू, वो आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लिब्राज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है emperor. Emperor is a very very positive card. Emperor कहीं you know एक अथॉरिटी मिलने की बात करता है, एक लीडर लीडरशिप रोल लेने की बात करता है। और इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में कुछ ऐसी सी एनर्जीज रह सकती हैं जहां पे आप बहुत असर्टिवली, बहुत कॉन्फिडेंटली अपने गोल, अपने मकसद के लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं और साथ ही साथ आपको एक पॉजिटिव आउटकम भी मिलता हुआ दिख रहा है। तो देखिए कुछ के लिए हो सकता है इस वीक मिल रहा है, कुछ के लिए हो सकता है आगे चल के मिल रहा है, लेकिन जिस भी चीज़ के लिए आप एफर्ट ले रहे हैं, कहीं you know लोग आपको वैल्यू करते हुए दिख रहे हैं, लोग आपकी बात को मानते हुए दिख रहे हैं, या फिर बहुत आपका रॉब, आपकी एक अथॉरिटी लोगों पे रहती हुई दिख रही है। आपको काफ़ी रिस्पेक्ट मिल सकती है इस वीक अपने प्रोफेशनल फ्रेंड में जो भी आप कर रहे हैं।
एंड दूसरी बात ये कार्ड कहता है कि किसी अथॉरिटेटिव फिगर से या तो आप बात कर रहे हैं, कनेक्ट कर रहे हैं या उनका सपोर्ट है। ये अथॉरिटेटिव फिगर आपके बॉस हो सकते हैं या गवर्नमेंट से, पॉलिटिक्स से कोई इंसान हो सकते हैं या कोई भी हो सकते हैं, लॉयर भी हो सकते हैं इनफैक्ट। एंड काफ़ी सिस्टमेटिक तरीके से आप चीज़ों को करना चाह रहे हैं या फिर एक डिसिप्लिन आपके प्रोफेशनल फ्रंट में बहुत ज़्यादा you know आप मेंटेन कर रहे हैं। All in all professional front ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए चैरियट का कार्ड है। तो देखिए कहीं सिमिलर सी एनर्जीज दोनों ही फ्रंट्स में रहती हुई दिख रही हैं। कहीं चैरियट का कार्ड भी बहुत ही एसर्टिवली, कॉन्फिडेंटली चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर आगे बढ़ने की बात करता है, ग्रोथ प्रोग्रेस की बात करता है और कुछ ऐसा ही आपके पर्सनल फ्रंट में रह रहा है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा, कुछ के लिए रिलेशनशिप में हो सकता है कि आप लीड लेते हुए दिख रहे हैं और कहीं कॉन्फिडेंटली आगे बढ़ रहे हैं, एक ग्रोथ प्रोग्रेस आपके रिलेशनशिप में आ रही है या पर्सनल फ्रंट में जो भी एरिया है जिस पे आप फोकस कर रहे हैं उसी से रिलेटेड अगेन एक्शन इनिशिएटिव्स बड़ी कॉन्फिडेंटली, करेजियसली, बोल्डली आप ले रहे हैं और आपको सक्सेस भी या तो इस वीक मिल रहा है या फिर आपको ऐसा लग सकता है यस you know success मिल जाएगा, पॉजिटिव आउटकम ही होगा। तो काफ़ी आप अच्छा फील करते हुए दिख रहे हैं। ऑल इन ऑल ये हफ्ता ही आप लोगों के लिए ठीक ठाक या फिर बढ़िया रहता हुआ दिख रहा है और मेजर इवेंट्स इस वीक रह सकते हैं या फिर मेजर चीज़ों पे आप इस वीक फोकस करते हुए दिख रहे हैं, फिर चाहे वो आपका प्रोफेशनल फ्रंट हो चाहे पर्सनल फ्रंट हो। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Cancer साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था लिब्रास आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए स्कॉर्पियोस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है जस्टिस। जस्टिस के लिटरल मीनिंग को देखें तो न्याय होने की बात करता है, चीज़ों के फेयर रहने की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। By the end of the week आपको ऐसे लग सकता है कि भाई आपके साथ फेयर रहा रही चीज़ें जो आप डिज़र्व करते थे आपको फाइनली मिला। अब इसका मतलब ये नहीं है कि बहुत कुछ अच्छा रहेगा, अगर पीछे आपने एफर्ट नहीं किया तो आपको वो रिजल्ट नहीं मिलेगा, लेकिन अगर पीछे आपने एफर्ट किया तो आपको एक पॉजिटिव रिजल्ट ज़रूर मिलेगा। तो फिर से मैं कहूँगी जितना गुड़ डाला उतना ही मीठा रहेगा, जितना एफर्ट किया उतना ही उस तरीके से रिजल्ट मिलेगा। यही जस्टिस का एक प्रॉमिस होता है।
और दूसरी बात, हो सकता है आप कोई डिसीजन चॉइस ले रहे हैं और बहुत लॉजिकली हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स को वे करते हुए ही आप ये डिसीजन चॉइस ले रहे हैं। और जो भी लोग इस वीक थोड़ा सा भी इमोशनल हो रहे हैं, सेंटिमेंटल हो रहे हैं या किसी भी चीज़ इंसान के साथ अटैच हो रहे हैं, तो जस्टिस का कार्ड कहता है बहुत ही बैलेंस तरीके से चीज़ों को करना है। एक बैलेंस अगेन मैं कहूँगी मेंटेन करना है और लॉजिकली चीज़ों को डील करना है, यानी कि आप बियॉन्ड द पॉइंट इमोशनल ना हो, सेंटिमेंटल ना हो, या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ हार्ट और माइंड का बैलेंस ज़रूर रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है थोड़ा सा you know आप ऑन गार्ड रहते हुए दिख रहे हैं। ऑन गार्ड का मतलब आप एक प्रोटेक्टिव वाली एनर्जीज में रह रहे हैं। व्हेन आई से प्रोटेक्टिव मतलब या तो आप खुद को किसी चीज़ से प्रोटेक्ट कर रहे हैं, या अपने लव्ड वन को या अपने किसी काम को आप प्रोटेक्ट कर रहे हैं। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। एग्जाम्पल के तौर पे पास्ट में अगर हम हर्ट हो गए हैं लव रिलेशनशिप में तो फिर हम ऑन गार्ड होते हैं, मतलब हम थोड़े से डरे हुए होते हैं, हम अपने दिल अपनी फीलिंग्स को हमेशा प्रोटेक्ट करके चलते हैं। हम बहुत ज़्यादा चीज़ों में, हम बहुत ज़्यादा you know relationships में इन्वॉल्व नहीं होते हैं, या फिर मैं कहूँगी बहुत ज़्यादा फ्री माइंड होके, अ, किसी से भी कनेक्ट नहीं होना चाहते हैं, सबकॉन्शियस लेवल पे नहीं कनेक्ट होते हैं। हम थोड़ा सा अगेन कहूँगी अपनी फीलिंग्स इमोशंस को प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं, ऑन गार्ड होते हैं। तो मैं ये नहीं कह रही हूँ कि सब स्कॉर्पियोज के लिए ऐसा रहेगा, बट येस मैंने एक एग्जाम्पल दिया कि किस तरीके से आप you know एक ऑन गार्ड रह सकते हैं। तो कुछ के लिए हो सकता है अपनी फीलिंग्स इमोशंस को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है किसी भी और चीज़ से आप प्रोटेक्ट कर रहे हैं। कभी-कभी हमें लगता है कि भाई सामने वाला ना हमें बुरी नज़र लगा रहा है तो हम खुद को प्रोटेक्ट करते हैं, या सामने वाला जेलस फील कर रहा है हम उससे खुद को प्रोटेक्ट करते हैं। कभी-कभी you know हमें ऐसे लगता है कि एक्सीडेंट ना हो जाए या कोई ऐसी चीज़ ना हो जाए तो हम उससे अपने आप को प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं। तो फिर से देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा सबके लिए डिफ़र करेगा एंड कुछ के लिए जैसे कि अभी मैंने कहा कि हो सकता है आप अपने किसी लव्ड वन को, अपने किसी काम को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, तो कहीं ऑन गार्ड वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और इसका मतलब ये नहीं है कि कुछ गलत हो रहा है, इसका मतलब सिर्फ ये है कि आप रिस्क नहीं लेना चाह रहे हैं, आप कोई चांस नहीं लेना चाह रहे हैं, आप बहुत सेफ सिक्योर होकर चीज़ों को करना चाह रहे हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए प्लूटो का कार्ड है, इसके हिसाब से all shades of yellow and orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे संडे एंड थर्सडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए सेजिटेरियस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है पेज ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में माइनर इरिटेशन, माइनर फ्रस्ट्रेशन रह सकती है। अब रीज़न सब सेजिटेरियस के लिए डिफर करेगा, लेकिन ये कार्ड कहता है या तो आपके प्रोफेशनल फ्रंट में कोई इंसान है जो थोड़े से इरिटेटिंग से रह रहे हैं, उनका कम्युनिकेशन बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड ब्लंट है या टोंटिंग वे में बात कर रहे हैं, या हर चीज़ को लेकर थोड़े से डिफेंसिव हो रहे हैं, ज़िद्दी हो रहे हैं, या सेजिटेरियस आपकी ही ऐसी एनर्जीज हैं जहाँ पे एक अगेन आपने ज़िद किसी चीज़ के लिए पकड़ी हुई है, आपका कम्युनिकेशन ठीक नहीं है। क्योंकि देखिए जब हम भी किसी से अच्छे से बात नहीं करते हैं तो डीपर लेवल के लिए हम खुद भी परेशान होते हैं। और अगेन कुछ के लिए हो सकता है आपकी इमेच्योर एनर्जीज़ हैं जिसकी वजह से इश्यूज़ हो रहे हैं, और कुछ सेजिटेरियस के लिए हो सकता है कोई news, phone call, email, message आपको मिल रहा है जो थोड़ा सा आपको अपसेट कर रहा है। तो देखिए पेज का कार्ड है तो फिर से कहूँगी माइनर ही चीज़ें रहेंगी, और Tarot Guidance के लिए होता है तो पहले से ही आप थोड़ा सा अवेयर होके इन चीज़ों को अवॉइड भी कर सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। ये कार्ड कहता है शायद आपने बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर ली हुई हैं, बहुत सारे काम आपके ऊपर हैं और थोड़ा सा इसी वजह से प्रेशराइज आप महसूस कर रहे हैं। आपको ऐसे लग रहा है कि भाई कितना बर्डन है, कितनी सारी चीज़ें करनी हैं। तो यहाँ पर देखिए जब भी, भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है आप अपने आप को ऑफलोड करें, थोड़ी सी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ कम करें, थोड़ा सा अपने आप को लाइट रखें। क्योंकि देखिए जब भी, भी हम इन एनर्जीज़ में होते हैं उस टाइम हम नहीं देख पाते हैं, लेकिन आगे चलकर फिर हम परेशान होते हैं। और इस कार्ड की यही गाइडेंस होती है, please learn to say no gracefully. Otherwise देखिए दोनों ही फिर से मैं कहूँगी माइनर आरकाना के कार्ड्स हैं, और माइनर आरकाना के कार्ड्स कहीं you know हमें ये मैसेज दे रहे होते हैं कि अगर हम अवेयर रहें तो हम इस सिचुएशन को अवॉइड कर सकते हैं, इस सिचुएशन को हम किसी लेवल पे पॉजिटिवली चेंज कर सकते हैं। तो अगर आप इस तरीके से रीडिंग को देखते हैं इस हफ्ते को आप बेहतर कर सकते हैं, और अगर आप नहीं गाइडेंस लेते हैं तो फिर छोटे-मोटे इश्यूज दोनों ही फ्रेंड्स के लिए रहते हुए दिख रहे हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Virgo साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of beige and brown इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था सेजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए कैप्रिकॉन्स, आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टू ऑफ पेंटिकल्स। और जैसे कि इस कार्ड में आप देख पा रहे हैं, ये फिगर रस्सी के ऊपर खड़े हुए हैं, दोनों ही हाथों में कोई ना कोई सामान है और बैलेंस मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हैं। और कुछ इस तरीके की एनर्जीज आपके प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक रह सकती हैं। आप या तो एक से ज़्यादा चीज़ों में इन्वॉल्व्ड हैं या फिर एक से ज़्यादा काम आप कर रहे हैं और कहीं इन्हीं चीज़ों को लेकर या अदरवाइज़ भी एक बैलेंस आप मेंटेन करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है बहुत up and down, in and out वाली आपकी एनर्जीज़ हैं। कभी तो किसी चीज़ को लेकर बहुत मोटिवेटेड हैं और दूसरे दिन आपको उसमें इतना इंटरेस्ट नहीं है, उसी चीज़ को लेकर आप डीमोटिवेटेड फील कर रहे हैं। तो इस तरीके की भी एनर्जीज़ रह सकती हैं जहाँ पे फिर से मैं कहूँगी कि बहुत एक स्टेबल तरीके से चीज़ों को नहीं डील कर रहे हैं, नहीं डील कर पा रहे हैं। कभी आपका मन कुछ कह रहा है, कभी आपका मन कुछ कह रहा है। तो देखिए, this is not a negative card, तो कुछ भी ख़राब नहीं हो रहा है। आपने थोड़ा सा कॉन्शियस अवेयरनेस के साथ कैसे एक स्टेबिलिटी ला सकते हैं उस पर फोकस करना है और चीज़ों को प्रायोरिटाइज करना है। क्योंकि जैसे कि अभी मैंने आपको बताया कि आप बहुत सारी चीज़ों में एक साथ इन्वॉल्व हो रहे हैं, ऐसे में ना हम किसी भी चीज़ के लिए जस्टिस नहीं कर पाते हैं। हमें थोड़ा सा पॉज करके समझना पड़ता है कि भाई क्या चीज़ हमारे लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। और जब हम ऐसे चीज़ों को प्रायोरिटाइज़ करते हैं, हम अपनी लाइफ को भी आसान बनाते हैं। तो इन चीज़ों का ख्याल आप स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक ज़रूर रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एट ऑफ कप्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है थोड़ा सा आप इमोशनली लो फील कर रहे हैं। अब रीज़न सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन जैसे कि आप इस कार्ड में देख पा रहे हैं, जो फिगर है वो घर से बाहर जा रहे हैं, यानी कि घर को छोड़कर बाहर जा रहे हैं। तो ये कार्ड कहीं किसी चीज़ को छोड़ने की बात करता है। अब इस वीक के लिए फिर से मैं रिपीट कर दूं, सिर्फ और सिर्फ इस वीक के लिए किसी चीज़ को छोड़कर आप आगे बढ़ रहे हैं या बढ़ना चाह रहे हैं। कुछ के लिए कोई कनेक्शन हो सकता है, रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ के लिए कोई जगह हो सकती है, कुछ के लिए कोई आदत हो सकती है, कुछ के लिए प्रोफेशनल, सॉरी ये तो पर्सनल फ्रंट के लिए ही है। तो अगेन कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको छोड़कर आप आगे बढ़ रहे हैं। रीज़न सबके लिए डिफ़र करेगा, लेकिन इस कार्ड के हिसाब से जिस भी चीज़ को छोड़ रहे हैं, कहीं वो चीज़ आपको वो हैप्पीनेस नहीं दे पा रही है या फिर थोड़ा सा you know आप डिस्कनेक्ट फील कर रहे हैं या एक उदासी सी महसूस कर रहे हैं। अब देखिए, ये कार्ड ये नहीं कहता कि कुछ ख़राब हो रहा है, इनफैक्ट ये कार्ड कहता है सब कुछ बढ़िया है, लेकिन जो भी चीज़ें आपके आसपास हैं आपको वो हैप्पीनेस नहीं दे, दे पा रही हैं और आपको लग रहा है बस मैं सब कुछ छोड़कर आगे बढ़ जाऊँ।
और कुछ इस तरीके की एनर्जीज पर्सनल फ्रंट में रहेंगी। और जब मैं कहती हूँ कि आप रिलेशनशिप जगह को छोड़ रहे हैं, तो देखिए जगह को छोड़ने का मतलब ये भी हो सकता है आप ट्रैवल कर रहे हैं, और रिलेशनशिप या किसी भी चीज़ को छोड़ने का मतलब ये होता है कि आप इतना ज़्यादा उसमें इन्वॉल्व नहीं हो रहे हैं इस वीक, आप इतना ज़्यादा उस चीज़ में या फिर उस इंसान के साथ पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। क्योंकि हम यहाँ पर फिर से मैं कहूँगी वीकली रीडिंग कर रहे हैं, तो सिर्फ और सिर्फ इस वीक के लिए ऐसी सी एनर्जीज रह रही हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए द सन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था कैप्रिकॉर्न्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है पेज ऑफ कप्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक अगर किसी भी मैसेज, फ़ोन कॉल, ईमेल का आप वेट कर रहे हैं तो मिल सकता है, और कहीं ये message, phone call, email, news आपको एक हैप्पीनेस, एक जॉय दे सकती है। इनफैक्ट you know पूरे ही वीक में छोटी मोटी ऐसी चीज़ें हो सकती हैं जो कि एक हैप्पीनेस जॉय दे रही हैं, और ये हैप्पीनेस जॉय कहीं पैसे या फिर मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से इतनी नहीं आती हुई दिख रही है जितना कि रिलेशनशिप या फिर you know जब हम कोई काम करते हैं और हमें बहुत एक सेटिस्फेक्शन होती है उससे आती हुई दिख रही है। ओवरऑल ये वीक ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। अगेन छोटी मोटी ऐसी चीज़ें रह सकती हैं जो कि एक हैप्पीनेस जॉय आपको दे रही हैं, लेकिन साथ ही साथ अगर आप अपने आप को बहुत ही इमोशनल, बहुत ही सेंटिमेंटल किसी चीज़ के लिए होता हुआ पाएँ या फिर इमेच्योर तरीके से चीज़ों को डील करते हुए पाएँ तो ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आपके प्रोफेशनल फ्रेंड में या तो कोई यंग इंसान है या फिर एज में बड़े इंसान भी हो सकते हैं जो इमेच्योर तरीके से चीज़ों को डील कर रहे हैं या फिर काफ़ी you know emotionally demanding हो रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द मैजिशियन का कार्ड है। मैजिशियन का कार्ड कहीं मैजिकल एनर्जीज़ की बात करता है। तो सबसे पहली चीज़, किसी भी चीज़ को लेकर अगर आपने पर्सनल फ्रंट में उम्मीद खोई और आपको ऐसे लग रहा था कि भाई ये तो पॉसिबल नहीं है, तो इस वीक मैजिशियन का कार्ड कहता है बहुत सारे चांसेस हैं कि वो चीज़ पॉसिबल हो जाए और आपका वो काम बन जाए। ओवरऑल के लिए देखें तो या तो कोई इंसान है जो बहुत ही you know एक मैजिशियन वाली एनर्जीज़ में है। मैजिशियन देखिए अच्छी एनर्जीज़ की भी बात करता है, साथ ही साथ थोड़ा सा मैनिपुलेट करने की, डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील करने की भी बात करता है। और अगर पर्सनल फ्रंट में कोई इंसान है जिनकी मैजिशियन वाली एनर्जीज़ हैं तो आपने थोड़ा सा कॉशियस भी रहना है, थोड़ा सा अलर्ट भी रहना है, क्योंकि हो सकता है वो आपको मैनिपुलेट करें, हो सकता है वो डिप्लोमेटिकली आपसे डील करें। तो यहाँ पर आपने पॉज करके इस चीज़ को समझना है कि उनके इंटेंशंस, उनके मोटिव्स ठीक हैं, और अगर ऐसा है तो ठीक है, लेकिन थोड़ा सा भी आपको किसी भी इंसान पे, सिचुएशन पे डाउट हो तो आपने तुरंत you know alert हो जाना है, कॉशियस हो जाना है। अदरवाइज़ मैजिशियन का कार्ड कहता है कि बहुत असर्टिवली, बहुत कॉन्फिडेंटली जो भी आप चाहते हैं उसके लिए एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं और आपको ऐसा लग रहा है कि भाई आपको वो पॉजिटिव आउटकम मिलेगा, जो भी आप चाहते हैं आप उसको मैनिफेस्ट कर पाएंगे। All in all personal front काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए एरीज साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of red, maroon, rust आप लोगों के लिए इस वीक लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है रिलीज़। और देखिए रिलीज़ के लिटरल मीनिंग को देखें तो किसी चीज़ को let go करने की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए जनरल रीडिंग है तो सब पाइसेस डिफरेंट डिफरेंट लेवल पे डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को रिलीज़ कर सकते हैं। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि किसी बात को आप पकड़ कर बैठे हुए थे, इन अ गुड वे और इन अ बैड वे उसको आप रिलीज़ कर रहे हैं। जैसे होता है ना किसी की कोई बात हर्ट कर गई और हमारा मन उसको let go ही नहीं कर पा रहा है, हमने पकड़ लिया, हम परेशान हो रहे हैं, तो इस वीक कहीं you know finally आप रिलीज़ कर रहे हैं। अगेन ये सब पाइसेस के लिए नहीं रहेगा, यहाँ पर मैं सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल दे रही हूँ। कुछ के लिए हो सकता है आप थोड़े से रिजिड फिक्सेटेड हो रहे थे कि भाई इसी तरीके से काम करना है और इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि भाई इस तरीके से तो रिजल्ट नहीं मिल रहा, तो इस तरीके को छोड़ते हैं, दूसरे तरीके से काम करते हैं। और कुछ के लिए हो सकता है किसी लेवल पे एंडिंग बिगनिंग हो रही है, आप किसी जॉब को रिलीज़ कर रहे हैं, किसी प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट को रिलीज़ कर रहे हैं, आप किसी इंसान को रिलीज़ कर रहे हैं, यानी कि अगर आपका बिजनेस है तो कोई को वर्कर या कोई इंसान जो आपके लिए काम करते हैं वो काम छोड़कर जा रहे हैं, या फिर आप उनको let go कर रहे हैं, आप उनको रिलीज़ कर रहे हैं। देखिए यहाँ पर हम बहुत ही ब्रॉडर लेवल के लिए देखते हैं, हम लिटरल मीनिंग रिलीज़ का नहीं देखेंगे, तो सबके लिए ये रिलीज़ डिफर करेगा। नटशेल में अगर हम देखें तो एक एंडिंग बिगनिंग या फिर किसी भी चीज़ को let go कर रहे हैं। अगेन वो जॉब हो सकती है, जगह हो सकती है, किसी की कही हुई कोई बात हो सकती है, या अपना ही माइंडसेट हो सकता है। एंड इस हिसाब से देखें तो ये वीक न्यूट्रल जाता हुआ दिख रहा है, बट इसी तरीके की एनर्जीज रहेंगी लेटिंग गो वाली या फिर एंडिंग बिगनिंग की।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि आप जो भी पर्सनल फ्रंट में हो रहा है उसी से रिलेटेड आगे की प्लानिंग करना चाह रहे हैं। एक सोच रहती हुई दिख रही है और बहुत सेफ, बहुत सिक्योर होके आप चीज़ों को करना चाह रहे हैं। इस वीक आप किसी भी तरीके का रिस्क नहीं लेना चाह रहे हैं, किसी भी तरीके का चांस नहीं लेना चाह रहे हैं और बहुत एक स्टेबिलिटी, बहुत एक सिक्योरिटी भी आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, फिर से मैं कहूँगी ये स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी सब पाइसेस के लिए पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड डिफरेंट लाइफ के एरियाज रहेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपने रिलेशनशिप में बहुत एक स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी महसूस कर रहे हैं, आप अपने रिलेशनशिप में बहुत सेफ महसूस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप कोई प्लानिंग कर रहे हैं और बहुत सेफ होके चल रहे हैं। तो देखिए इस तरीके से सबके लिए डिफरेंट पर्सनल लाइफ के एरियाज रहेंगे एंड एक रूटीन वर्क रहता हुआ दिख रहा है। आप जो भी एक रोज़मर्रा की चीज़ें होती हैं उन पे ज़्यादा फोकस करते हुए दिख रहे हैं। मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों के पॉइंट ऑफ व्यू से ये वीक अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। या यानी कि मनी, पैसे से रिलेटेड कोई भी मसला, कोई भी इशू नहीं रह रहा है। इनफैक्ट चीज़ें अच्छी ही रहती हुई दिख रही हैं। बट you know जब भी, भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं और जब भी, भी हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं, अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं और हम उनको मिस कर देते हैं क्योंकि हम किसी भी तरीके का रिस्क नहीं लेना चाहते हैं और हम ओवर सेफ, ओवर सिक्योर होके चीज़ों को डील करना चाहते हैं। तो अगर आपको थोड़ा सा भी लगे अच्छी अपॉर्चुनिटी आ रही है और ओवर सेफ, ओवर सिक्योर होने के चक्कर में आप उस अपॉर्चुनिटी को नहीं अवेल कर रहे हैं तो इसको ज़रूर आप चेक करके करेक्ट करें। अदरवाइज़ पर्सनल फ्रंट काफ़ी अच्छा आपका जाता हुआ दिख रहा है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए मार्स प्लैनेट का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of red, maroon, rust इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।